Hello students, welcome back to my YouTube channel Shree Career Institute. तो आज हम क्लास सेवन्थ का लेसन थ्री पढ़ने वाले हैं। साथ ही मैं इसको पूरा एक्सप्लेन भी करूंगी और साथ ही इसकी एक्सरसाइज भी पूरी मैं इसी वीडियो में आपको बताने वाली हूं। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। चैनल पर नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपको न केवल इंग्लिश के बल्कि अदर सब्जेक्ट्स के भी वीडियोस मैं इस चैनल पर प्रोवाइड करने वाली हूँ और अदर क्लासेस के भी। चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं lesson three the wise man part two. इसका पार्ट वन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है मैंने, तो आप वो भी देख लीजिए। अब हम आगे की स्टोरी पढ़ते हैं। ये पढ़ने से पहले, इस चैप्टर को पढ़ने से पहले आप वो चैप्टर का वीडियो भी ज़रूर देख लीजिएगा। आई बटन पर क्लिक करके आपको उसका वीडियो मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, who are thugs, यानी ठग कौन होते हैं। Are they always successful, क्या वो हमेशा सफल होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। Two thugs were watching Bhola in the market exchanging his things. दो ठग भोला को बाजार में सामान बदलते हुए देख रहे थे। They made a plan to deceive him. उन्होंने उसे धोखा देने धोखा देने के लिए योजना बनाई। They went to Bhola and asked him. वे भोला के पास गए और उससे पूछा। पहला ठग पूछता है, will you sell these mangoes sir, क्या आप हमें ये आम बेचेंगे? भोला कहता है, no not at all, these are for my wife, she likes mango chutney very much. तो क्या कहता है भोला, बिल्कुल नहीं, ये मेरी पत्नी के लिए है, उसे आम की चटनी बहुत ज़्यादा पसंद है। The second ठग, अब दूसरा ठग कहता है, if she sees the mangoes she will be angry with you. अगर उसने आम देख लिया तो वो तुमसे नाराज़ हो जाएगी या गुस्सा हो जाएगी। Bhola, why why will she be angry with me, क्यों, वह मुझसे क्यों नाराज़ होगी? The second ठग, अब दूसरा ठग बोलता है, because you sold the horse and bought these cheap mangoes, क्योंकि आपने घोड़ा बेच दिया और ये सस्ते आम खरीद लिए। भोला, हो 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 हो, no chance of it, she is an obedient wife, she always agrees to my decisions. Bhola कहता है, हो, इसकी कोई संभावना नहीं है, वह एक आज्ञाकारी पत्नी है, वह हमेशा मेरे फैसलों से सहमत होती है। The first ठग, But not this time. Will you have a bet on it? पहला ठग कहता है अफसोस, लेकिन इस बार नहीं, क्या आप इस पर दाव लगाएंगी? Bhola, why not, what will be the terms? क्यों नहीं, क्या शर्तें क्या होंगी? The second ठग, अब दूसरा ठग कहता है, we shall give you a thousand rupees if your wife does not get angry with you. यानी कि अगर तुम्हारी पत्नी तुमसे नाराज नहीं हो हुई तो हम तुम्हें एक हज़ार रुपये देंगे। You will pay the same amount to us if she goes against your decision. आपको भी उतनी ही राशि हमें देनी होगी अगर आपके फैसले के खिलाफ आपकी पत्नी जाती है तो। चलिए आगे देखते हैं। भोला कहता है, though it is it is a very large amount, I am a certain you will lose the bet. Bhola कहता है हालांकि ये बहुत बड़ी रकम है, मुझे यकीन है कि आप इस शर्त को हार जाएंगे। Bhola come came back home with the two strangers. His wife was eagerly waiting for him. Bhola उन दोनों अजनबियों के साथ घर आया। उसकी पत्नी बेसब्री से उसका इंतजार कर रही थी। Shanti, did you get rid of the horse? Shanti कहती है कि आपको घोड़े से छुटकारा मिल गया? Bhola smiled and reply, yes my dear. Bhola मुस्कुराता है और उत्तर देता है हाँ। Shanti, what you what have you brought for me and who are these gentlemen? अब शांति क्या कहती है कि तुमने मेरे लिए क्या खरीदा और ये दोनों सज्जन कौन हैं? Bhola, I have brought something special for you and these gentlemen are my new friends. क्या कहता है भोला कि मैं तुम्हारे लिए कुछ खास लाया हूँ और ये दोनों सज्जन मेरे नए दोस्त हैं। आगे देखते हैं। शांति कहती है वॉज it it, यह क्या है? Bhola, have patience dear, I sold the horse for a donkey. धैर्य रखो प्रिय, मैंने गधे के बदले घोड़ा बेच दिया। Shanti, oh God, we shall use it in our field. ओ अच्छा, हम इसे अपनी फील्ड यानी अपने खेत में उपयोग करेंगे। Bhola, but dear, I exchange the donkey for a sheep. लेकिन प्रिय, मैंने गधे को भेड़ से बदल दिया। Shanti, that's even better, we shall have plenty of wool. वह तो उससे भी बढ़िया है, हमारे पास खूब सारी ऊन होगी। Bhola, but then I sold it for a hen. लेकिन फिर मैंने इसे एक मुर्गी के लिए बेच दिया।
शांति कहती है, how wise you are, a hen is cheaper to feed than a sheep. आप कितने बुद्धिमान हैं, भेड़ की तुलना में मुर्गी को खाना खिलाना सस्ता है। Bhola, but dear, I exchanged the hen for a basket of mangoes. अब भोला कहता है, लेकिन प्रिय, मैंने मुर्गी के बदले आम की एक टोकरी ले ली। शांति कहती है, that's the best bargain you have ever made in your life. I have been longing for mango chutney for more than a fortnight. अब वो शांति क्या कहती है, यह आपके जीवन का अब तक का सबसे अच्छा सौदा है। मैं पिछले कई सालों से आम की चटनी के लिए तरस रही हूँ। Bhola, here is the basket full of mangoes. यहाँ आमों से भरी टोकरी है। Now take this and make two types of chutney. अब ये लो और दो तरह की चटनी बनाओ। First sweet for us and sour chutney for my clever friends. पहली हमारे लिए मीठी चटनी और मेरे चतुर दोस्तों के लिए खट्टी चटनी। Shanti went into the house with the mangoes. Shanti आम लेकर घर में चली गई। The two thugs heard their conversation with great surprise. दोनों ठगों ने उनकी बातचीत बड़े आश्चर्य के साथ सुन ली। The first ठग, अब पहला ठग क्या कहता है, Bhola you have won the bet, here is the amount. Bhola तुम शर्त जीत गए, यह रही रकम। भोला कहता है, thank you sir, so kind of you. धन्यवाद महोदय, आपकी बड़ी कृपा है। The second ठग, one thing more sir, would you please tell me how you will spend this money. अब जो दूसरा ठग है वो पूछता है, एक बात और बताइए कि क्या आप ये जो पैसे हैं ये किस तरीके से खर्च करेंगे। भोला कहता है, I shall buy another horse. मैं एक और घोड़ा खरीदूंगा। देखिए उसके पास घोड़ा था, उसे बेचकर तो उसने आम खरीदे इतने एक्सचेंज करने के बाद, और अब वो फिर से क्या बोल रहा है कि उसने जो रकम जीती है उससे वो घोड़ा खरीदेगा। देखिए कितना बुद्धिमान है। तो थॉट ऑफ the chapter है, नथिंग सक्सीड लाइक सक्सेस, यानी सफलता जैसी कोई चीज नहीं है। चलिए अब हम इसकी एक्सरसाइज देख लेते हैं। रीड एंड लर्न, पढ़ो और सीखो। पहला है ठग। ठग यानी लुटेरे, डाकू या जो ठग करते हैं, ठग को हिंदी में भी ठग कहा जाता है।
अगला है ईगर। ईगर यानी आतुर। अगला है बेट। बेट यानी होता है शर्त। अगला है सौर। सौर यानी खट्टा। अगला है डिसीव। डिसीव का मतलब होता है धोखा देना। दोनों चोरों ने सोचा था कि वो भोला को धोखा दे देंगे। चीप का मतलब होता है सस्ता। अगला है स्ट्रेंजर। स्ट्रेंजर का मतलब होता है अजनबी। अजनबी। डिलीशियस। डिलीशियस का मतलब होता है स्वादिष्ट। चलिए आगे देखेंगे एंग्री। एंग्री का मतलब होता है गुस्सा। डिसीजन। डिसीजन का मतलब होता है फैसला। कॉन्वर्जेशन। कॉन्वर्जेशन का मतलब होता है बातचीत। तो ये बहुत ही डेली यूजिंग वर्ड्स हैं, आपको ये लर्न करने चाहिए, इनकी मीनिंग्स आपको पता होनी चाहिए। चलिए हम पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है what did the thug ask Bhola, यानी कि ठग्स ने भोला से क्या पूछा। तो the thugs asked Bhola if he would sell the green mangoes. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है did Bhola agree to sell the green mangoes, क्या भोला उन हरे आमों को बेचने के लिए तैयार हो गया था? नहीं। तो इसका आंसर हम लिखेंगे नो, भोला did not, उसके बाद हम क्वेश्चन में से लिख लेंगे agree to sell the green mangoes, इसके बाद क्वेश्चन में से आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है did Bhola's wife like chutney, क्या भोला की पत्नी को चटनी पसंद थी? तो हम लिख देंगे yes, Bhola's wife liked chutney. Next question है what was the bet, यानी शर्त क्या थी। तो शर्त हमने यहाँ पर अभी देखा कि देखिए हम यहाँ पर चैप्टर में देखेंगे कि शर्त क्या थी। यहाँ पर ये रही शर्त, the bet is if your wife की जगह Bhola's wife does not get angry with Bhola, then यहाँ यू की जगह हम लिख देंगे Bhola will pay the same amount to thugs, us की जगह हम लिख देंगे thugs, if she goes against your की जगह भोला's डिसीजन, और इसका आंसर हो जाएगा। और वहीं पर उसे अगर वो अगेंस्ट जाता है तो क्या होगा, उसे वो लार्ज अमाउंट पे करना होगा। तो ये हम आंसर इसमें से लिख देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है who won the bet, शर्त कौन जीता। तो हम आंसर लिखेंगे Bhola won the bet, Bhola ने शर्त जीती। नेक्स्ट क्वेश्चन है how did Bhola plan to spend the money, Bhola ने मनी को स्पेंड करने के लिए क्या प्लान बनाया। आंसर लिखेंगे हम Bhola planned to buy another horse with the money. Bhola ने उन पैसों से दूसरा घोड़ा खरीदने का प्लान बनाया। चलिए हम आगे देखते हैं। Tick the correct option. Where did Bhola meet the thugs? Bhola उन ठगों से कहाँ मिला? तो भोला वहाँ मिला था मार्केट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the thugs say to Bhola? उन ठगों ने भोला को क्या कहा? तो भोला को क्या कहा था? टू सेल the mangoes, यानी आम को बेचने के लिए। आगे देखते हैं how much money was offered in the bet. Bet में कितनी मनी ऑफर की गई थी? तो वो थी वन थाउजेंड रुपीज़। आगे चलते हैं with whom did Bhola return home? Bhola किनके साथ घर आया? तो भोला किसके साथ घर आया था? The thugs, यानी कि उन ठगों के साथ। नेक्स्ट क्या है, did the thugs succeed in their plan? क्या वो जो ठग थे वो उनके प्लान में सक्सेस हो गए? नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा नो। अब वर्ड पावर हम देखेंगे। वर्ड पावर में the two the mango is called the king of fruit, ठीक है। वैसे ही हमें ये जैसे ये लाइन है उसी तरीके से लाइन हमें मैच करनी है।
जैसे पहला क्या है, the queen of Satpura, तो सतपुड़ा की क्वीन किसे कहा जाता है? पंचमणि को, तो ये वन हो जाएगा। नेक्स्ट है the king of the forest, forest जंगल का राजा किसे कहा जाता है? लॉयन, तो ये सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट है the life line of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh की जीवन रेखा किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है the Narmada, Narmada नदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है अ ड्रीम इन मार्बल, तो वो किसे कहा जाता है? The Taj Mahal को। फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट है the ship of the desert, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? केमल यानी कि ऊंट को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Pick the odd word out and encircle it, जैसे कि इसमें से किसी अलग को हमें छांटना है। जैसे यहाँ पहले दिया था मैन, जेंटलमैन, सर और मैडम, तो मैन, जेंटलमैन और सर मेल्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन मैडम फीमेल्स के लिए यूज़ होती है, इसीलिए मैडम को सर्कल बनाया। ठीक उसी तरीके से नेक्स्ट क्या है, girl, little fairy, little queen और बॉय, तो इसमें क्या होगा? बॉय। नेक्स्ट है मैंगो, एप्पल, नाइफ और ऑरेंज, तीनों तो ये क्या है? फ्रूट्स हैं, लेकिन नाइफ क्या है? चाकू। नेक्स्ट है ठग, थीफ, रोबर और कांस्टेबल, तो यहाँ पर हो जाएगा कांस्टेबल। फिर है स्माइल, लाफ, चकल और वीप, तो यहाँ पर हो जाएगा वीप यानी रोना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैच the two columns, देखते हैं। अ हॉर्स, इसको मैच करेंगे हम नाइफ। नेक्स्ट है अ डोंकी, डोंकी का हम करेंगे ब्रेस। फिर है अ केट, अ केट का हम करेंगे मैव्स। नेक्स्ट है अ डॉग, डॉग क्या करता है? बार्क्स। नेक्स्ट है अ लायन, लायन क्या करता है? रो रॉड्स, मैच कर देंगे। नेक्स्ट है अ शिप, तो शिप का हम कर देंगे ब्लिट्स। हो गया कंप्लीट।
Use of for to, for और टू का use. Complete the sentences using to और फोर, यानी कि दिए गए सेंटेंसेस को हमें टू और फोर का यूज़ करके पूरा करना है। मैं आपको बता दूं कि टू का हम को के लिए इस्तेमाल किया जाता है टू को, और फोर को हम इस्तेमाल इस्तेमाल करते हैं के लिए की जगह पर। जैसे कि पहला हमारे पास है they made a plan deceive him, तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे to. They made a plan to deceive him, उन्होंने उसे धोखा देने का प्लान बनाया। नेक्स्ट है the mangoes are my wife. Mangoes किसके लिए थे? उसकी बीवी के लिए, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर for, the mangoes are for my wife. Next है she always agrees my decisions, तो यहाँ पर आ जाएगा टू। नेक्स्ट है you will pay the same amount us, तो यहाँ हो जाएगा टू। नेक्स्ट है his wife was waiting her husband, तो यहाँ आ जाएगा फोर। नेक्स्ट है what have you brought me, तो यहाँ पर आ जाएगा फोर, तुम मेरे लिए क्या लाए, जो कि भोला की पत्नी ने भोला से पूछा था। I sold the horse a donkey, मैंने गधे के लिए घोड़े को बेच दिया, तो फोर आ जाएगा। नेक्स्ट है I exchanged the donkey a sheep, फिर क्या किया उसने, डोंकी को किसके लिए एक्सचेंज किया, शीप के लिए, तो यहाँ भी आ जाएगा फोर। नेक्स्ट है a hen is cheaper feed than a sheep, तो यहाँ पर आ जाएगा टू, यानी कि मुर्गी को खिलाना भेड़ को खिलाने से ज़्यादा चीपर होता है। नेक्स्ट है I shall use money buy another horse, तो यहाँ पर आ जाएगा टू। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। हम आगे बढ़ते हैं। Fill in the blanks with these words, given words के साथ हमें फिल इन the blanks को फिल करना है। तो देखिए पहला क्या है, I have time to stay, मेरे पास समय है, तो यहाँ हो जाएगा रहने के लिए समय है, तो अ लिटिल। नेक्स्ट है he knows of the story, उसे कहानी के बारे में थोड़ा ही पता है, तो यहाँ पे थोड़ा ही के लिए हम अ लिटिल यूज करेंगे। आगे है I have milk so we can't have tea, तो होगा लिटिल। मेरे पास थोड़ा दूध है, थोड़ा ही नहीं थोड़ा दूध है, जिससे कि हम चाय नहीं बना सकते। आगे है they have coins, they have, अब यहाँ पर हो जाएगा फ्यू, फ्यू कॉइन्स। नेक्स्ट है he has friends as he is new to Indore, तो यहाँ पर आ जाएगा अ फ्यू, यानी कि कुछ ही दोस्त थे जब वो, जैसे वो नया था इंदौर में। नेक्स्ट है she left Bhopal days ago, उसने भोपाल छोड़ा कितने दिन पहले, अ फ्यू डेज एगो, यानी कुछ ही दिन पहले ही। जैसे यहाँ जैसे कुछ ही समय, कुछ ही जानना, वहाँ पर हमने ही के लिए हमने फिर ए और यूज़ कर लिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। Let's do it. Read the following story and answer the questions given below it. तो हमें इस स्टोरी को पढ़ना है और इसके आंसर्स हमें नीचे दिए गए क्वेश्चंस के आंसर हमें देने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं आपको पूरी कहानी अच्छे से समझा रही हूँ। देखिए कहानी का जो टाइटल है वो है टू फ्रेंड्स, यानी दो मित्र या दो दोस्त। Two friends Deepak and Bhola were walking through the forest when a bear attacked them. दो दोस्त दीपक और भोला जंगल से गुजर रहे थे, तभी एक भालू ने उन पर हमला कर दिया। Deepak climbed a tree and sat there while Bhola remained on the road. दीपक पेड़ पर चढ़कर वहीं बैठ गया, जबकि भोला सड़क पर ही रह गया। There was nothing for him to do but fall to the ground and play death. अब उसके पास जमीन पर गिरकर मरने के नाटक करने मरने का नाटक करने के अलावा कोई और चारा नहीं था। The bear came to him and sniffed. अब भालू उसके पास आया और सूंघने लगा। The boy even stopped breathing. लड़के ने सांसें भी रोक ली। The bear sniffed his face, decided he was dead and lumbered off. अब भालू ने उसका चेहरा सूंघा और ये फैसला किया कि वो मर गया है या बेहोश हो गया है। When the bear had gone, Deepak climbed down and said with a smile, What did the bear whisper in your ear? जब भालू चला गया तो दीपक नीचे उतरा और मुस्कुराते हुए बोला, भालू ने तुम्हारे कान में क्या कहा?
Bhola said it was that someone who deserts his friend in times of danger is not a friend at all. भोला ने कहा कि उसने कहा है, किसने कहा? भालू ने। ऐसा भोला कहता है कि भालू ने कहा कि जो व्यक्ति संकट के समय में अपने मित्र का साथ छोड़ देता है तो वो किसी भी कीमत पर आपका दोस्त नहीं है। यानी कि जो खतरे के समय, संकट के समय आपका साथ ना दे वो किसी भी तरह से आपका दोस्त नहीं हो सकता। चलिए अब हम इसके क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, what happened when Deepak and Bhola were walking through the forest. अब जब वो दीपक और भोला जंगल से गुजर रहे थे तो क्या हुआ? उन पर भालू ने हमला कर दिया। तो इसका आंसर यह रहा, ये रहा, Deepak and Bhola were walking through the forest when a bear attacked them. यहाँ से हम ये यहाँ नोट कर लेंगे। नेक्स्ट है, what did Deepak do. Deepak ने क्या किया? Deepak climbed a tree and sat there. ये यहाँ तक लिख लेंगे हम। ये रहा सेकंड का आंसर। नेक्स्ट है, what did Bhola do. Bhola ने क्या किया? भोला ने क्या किया? अब भोला क्या भोला ने क्या किया कि Bhola fell to the ground and play death. ये इसका हम आंसर लिख देंगे। नेक्स्ट है, what did the bear do. Bear ने क्या किया? अब बियर आता है, उसे क्या करता है, वो देखता है कि वो सूंघता है उसे कि वो जिंदा है या मर गया। तो क्या लिखेंगे हम? The bear the bear came to him and sniffed. फिर स्निफ्ड के बाद हम यहाँ से लिख लेंगे his face and decided he was dead and lumbered off. ये यहाँ से इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ये लाइन अंडरलाइन की है मैंने, हम ये लिखेंगे। और अगर आप अपने तरीके से और शॉर्ट में भी इसका आंसर लिख सकते हैं then आप लिख सकते हैं। What did Deepak say to Bhola when the bear had gone. जब भालू चला गया तो दीपक ने भोला से क्या कहा? ये रहा, दीपक ने भोला से क्या कहा, ये लिख देंगे हम। What did the bear whisper in your ear. तो ये इससे पहले हम यहाँ यहाँ पर ये लिख देंगे Deepak सेड, यहाँ हो जाएगा सेड, से की जगह to Bhola when the bear had gone, और उसके बाद हम ये लिख देंगे। नेक्स्ट है what did Bhola say to him, Bhola ने उससे क्या कहा। भोला सेड, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, ये सिक्स्थ का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है was Deepak a good good friend, क्या दीपक एक अच्छा दोस्त था? No, Deepak was not a good friend. क्या, चलिए अब आगे देखते हैं। Match the following words with their meanings. जैसे कि पहला है ब्रीदिंग, ब्रीदिंग यानी होता है सांस लेना, तो इसका क्या हो सकता है देखिए। पहला है to smell by drawing air suddenly through the nose, हम हवा नाक से अचानक हवा खींच कर लेना। टू एक्ट हार्मफुली, हानिकारक काम करना। To pretend to be a death, मरे मरने का नाटक करना। To take air into lungs and expel it, वायु को फेफड़ों में लेना और बाहर निकालना। Walk away with heavy steps, भारी कदमों से चले जाना। तो इसका क्या होगा? इसका होगा to take air into lungs and expel it. तो यहाँ पर हम इसका लिख देंगे वन नंबर। नेक्स्ट है स्निफ। स्निफ का मतलब होता है सूंघना। तो सूंघना का अभी क्या देखा हमने, नाक से अचानक हवा लेना, जैसे कि to smell by drawing air suddenly through the nose, ये हो जाएगा सेकेंड। थर्ड है लंबर्ड ऑफ, यानी कि ढेर कर देना, यानी मर जाना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, to act harmfully. Lumbered off, lumbered off का हो जाएगा walk away with heavy steps, यानी भारी कदमों से वापस चले जाना। नेक्स्ट है प्ले डेथ, यानी मरने का नाटक करना। तो इसका हो जाएगा to pretend to be death, यानी मरने का नाटक करना। नेक्स्ट है अटैक। अटैक का मतलब हो जाएगा टू एक्ट हार्मफुली, यानी कि हानिकारक काम। तो यही हमारा चैप्टर खत्म होता है। I hope कि आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी, मेरा वीडियो पसंद आया होगा। So thanks for watching this video. Take care, bye bye.